अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है खैरियत से ही होंगे। आज हम पढ़ेंगे jamat suwwam का सबक नंबर चौदह, bhadur Jozef। किसी दरिया के करीब एक छोटी सी बस्ती थी। वहाँ के लोगों ने दरिया के किनारे एक मजबूत दीवार बनाई थी। ये दीवार दरिया के पानी को बस्ती में आने से रोकने के लिए थी। दीवार किस लिए बनाई गई थी? ताकि दरिया का पानी बस्ती में ना आए। इसी बस्ती में jozf नाम का एक लड़का रहता था। एक शाम वो दरिया के किनारे खेल रहा था। खेलते खेलते उसने देखा कि दीवार में एक सुराख हो गया। क्या देखा उस बच्चे ने? कि दीवार में सुराख हो गया है और उसमें से पानी निकल रहा है। उसने ख्याल किया, क्या ख्याल किया उसने? देखिए, ये सुराख इस वक्त तो छोटा सा है, मगर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जाएगा और फिर इतना बहने लगेगा कि सारी बस्ती डूब जाएगी। दरिया का पानी तो बहुत ज़ोर शोर से आता है ना, बहुत ज़्यादा ज़ोर से आता है। जब अगर उसमें बड़ा सुराख हो जाता तो बस्ती में पानी चला जाता और बस्ती डूब जाती। ये सब ख्याल किसने किया? jozf ने किया। उसने सोचा पानी को रोकने की क्या तरकीब हो सकती है। क्या सोचा उसने? तरकीबें लगाने लगा। क्या तरकीब लगाना, यानी जिस तरीके से आपका कुछ काम नहीं होता है और आप लोग सोचते हैं हम इस काम को कैसे करें, इस काम को कैसे करें, किस तरह करेंगे तो ये काम अच्छे से होगा, ये सब सोचने को कहते हैं तरकीब लगाना। तरकीब, क्या बस्ती में जाकर सबको खबर कर दूं? पहले उसके दिल में क्या ख्याल आया कि जाकर मैं बस्ती वालों को खबर कर देता हूँ, मगर इस तरह तो बहुत देर हो जाएगी, तब तक सुराख इतना बड़ा हो जाएगा कि पानी को रोकना मुश्किल हो जाएगा। ये सब किसने सोचा? ये सब jozf ने सोचा। फिर देखिए, आखिरकार एक तरकीब jozf की समझ में आई। उसने अपनी हथेली सुराख पर लगा दी। किसने? jozf ने। अपनी हथेली मतलब हमारे हाथ का पंजे का बीच का हिस्सा। पानी तब भी न रुका, फिर भी पानी नहीं रुक रहा था। एक हाथ के रोकने से थोड़ी तेजी से आने वाला पानी रुक सकता है। तो वो सुराख से अपनी पीठ लगाकर बैठ गया। देखिए जैसा कि इस तस्वीर में दिखाया गया है, jozf है और सुराख पर अपनी पीठ लगाकर बैठ गया। धीरे धीरे सर्दी बढ़ने लगी, लेकिन jozf ने हिम्मत न हारी और वहीं डटा रहा।
धीरे धीरे अब दरिया का पानी था, खुली हवा में था, तो सर्द था, सर्दी लगने की वजह से धीरे धीरे क्या हो गया, वो उसको पानी लग लग कर सर्दी लग रही थी। किसको? jozf को। धीरे धीरे jozf को पानी की लगने की वजह से सर्दी लग रही थी, लेकिन फिर भी jozf ने हिम्मत नहीं हारी। वो रात भर इसी तरह दीवार से पीठ लगाए बैठा रहा ताकि सुराख ना बढ़े और पानी रुक जाए। सर्दी से उसके हाथ पांव शल हो गए, पाँव हाथ पांव शल हो गए। हाथ पांव शल हो जाना, कभी बच्चों आपने देखा है बर्फ़ पर हाथ लगाकर, जैसी बर्फ़ पर हाथ लगाकर हम थोड़ी देर तक रखते हैं तो बाद में हम उसको, हमें एहसास नहीं होता, एकदम सुन्न हो जाता है हमारा हाथ। तो इसी तरीके से वो ठंड की वजह से, दरिया का पानी बहुत ठंड था, ठंड की वजह से, सर्दी की वजह से उसके हाथ पांव शल हो गए थे, यानी एकदम, उम, उसको कुछ एहसास नहीं हो रहा था। सुबह के वक्त एक शख्स उधर से गुजरा, शख्स एक आदमी वहाँ से गुजरा, वो jozf के करीब गया जो सर्दी से अकड़ गया था। कौन jozf के करीब गया? वो शख्स। क्यों गया jozf के करीब? उसने देखा ना, किसी को भी देखकर ऐसा लगेगा कि ये रही ये बच्चे यहाँ पे ऐसा क्यों बैठा है, तो उसे देखने के लिए, jozf को देखने के लिए वो शख्स jozf के करीब गया। तो उसने क्या देखा कि jozf सर्दी से अकड़ गया है। उस-, उसकी पीठ जिस जगह दीवार से लगी हुई थी वहां से थोड़ा-थोड़ा पानी निकल रहा था। वो शख्स समझ गया कि क्या माजरा है। वो दौड़ता हुआ बस्ती में पहुंचा और बहुत से लोगों को बुला लाया। कौन दौड़ता हुआ बस्ती में पहुंचा? वो शख्स। वो शख्स ने उस सुराख की तरफ jozf पीठ लगाकर जो बैठा था वो सब देखकर उसे सब समझ में आ गया और वो दौड़ता हुआ बस्ती में पहुंचा और लोगों को बुलाया। उस वक्त तक jozf की हालत बहुत नाजुक हो चुकी थी, बहुत नाजुक हो चुकी थी, यानी उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा सीरियस हो चुकी थी, बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी। कुछ नौजवान लड़कों ने उसे वहाँ से उठाया और उसे लेकर बड़ी तेज़ी से अस्पताल की तरफ रवाना हुए। दूसरे लोग सुराख बंद करने में लग गए। थोड़ी देर कोशिश करने के बाद सुराख बंद हो गया और दीवार से पानी आना रुक गया। उधर अस्पताल में डॉक्टरों ने बड़ी मेहनत और तवज्जो से jozf का इलाज किया। डॉक्टरों ने क्या किया, बहुत मेहनत और तवज्जो, यानी पूरा उसकी तरफ ध्यान देकर jozf का इलाज किया। कुछ दिनों के बाद jozf बिल्कुल अच्छा हो गया। jozf ने अपनी जान की परवाह ना करते हुए बस्ती को तबाही से बचाया था, है ना बच्चों। jozf ने क्या किया, अपनी जान की परवाह ना की। उसे पता था उसके हाथ पाँव शल हो रहे थे, उसे सर्दी लग रही थी, फिर भी उसने कुछ भी ना सोचा, सिर्फ बस्ती की परवाह की, अपनी जान की परवाह ना की। उसको जानता था अगर बस्ती में ये दरिया का पानी दाखिल हो जाएगा तो सबके घरों में चला जाएगा, बहुत नुकसान होगा, सब बस्ती वाले डूब जाएंगे। इसलिए jozf अपनी जान की परवाह ना करते हुए बस्ती को तबाही से बचाया था। इसके अस्पताल से घर वापस आने पर बस्ती के सब लोगों ने खूब खुशियां मनाई। घर घर इसकी बहादुरी के चर्चे होने लगे। बहादुरी के चर्चे, इतना बड़ा काम इतनी छोटी उम्र में लोग ब-, इतना बड़ा ख्याल सोचना और उसको करना बहुत ही बहादुरी का काम होता है, बहुत ही हिम्मत का काम होता है। तो उसने एक हिम्मत और एक बहादुरी करके सारे बस्ती वालों को की जान बचाई, बहुत भारी नुकसान से बचाया। इसलिए उसके नाम के चर्चे होने लगे। चर्चे होने लगे नहीं, बार बार उसका जिक्र होने लगा। हर कोई क्या कर रहा था, jozf का जिक्र कर रहा था, उसकी बहादुरी का जिक्र कर रहा था, क्योंकि jozf ने क्या किया था, अपनी अक्लमंदी और अपनी हिम्मत की वजह से बस्ती को तबाही से बचाया था। तो बच्चों, इस सबक के मुसन्निफ़ हैं मुश्ताक रज़ा। तो बच्चों, आप लोगों ने इस सबक से क्या सीखा आज? हाँ, हम, हमें हमेशा हिम्मत और बहादुरी से, अक्लमंदी से कोई भी फैसले लेना चाहिए और उस पर अमल करना चाहिए, लेना चाहिए और उस पर अमल करना चाहिए। तो चलिए अब यहाँ पर देखते हैं माजरा, ये अल्फाज मायने आपके दिए हुए। माजरा, माजरा यानी वाकिया, बात, मामला, चर्चा होना, किसी बात का बार बार जिक्र करना। तो बच्चों चलिए हम पढ़ेंगे अब उनके सवाल और जवाब। सबसे पहले आपका सवाल है, एक जुमले में जवाब लिखो। दीवार किस लिए बनाई गई थी? उसका जवाब हमने यहाँ पर लिखा हुआ है। दीवार दरिया के पानी को बस्ती में आने से रोकने के लिए बनाई गई थी। सवाल नंबर दो आपका है, jozf कहाँ खेल रहा था? jozf दरिया के किनारे खेल रहा था। सवाल नंबर तीन है, jozf सुराग बंद ना करता तो क्या होता?
jozf सुराख बंद ना करता तो सारी बस्ती डूब जाती। सवाल नंबर चार है, jozf ने सुराख बंद करने की क्या तरकीब की? जवाब, jozf ने सुराख बंद करने के लिए पहले अपनी हाथ की हथेली सुराख पर रखी, पानी तब भी ना रुका तो सुराख पर अपनी पीठ लगाकर बैठ गया। सवाल नंबर पाँच है, वहाँ से गुजरने वाले शख्स ने क्या देखा? वहाँ से गुजरने वाले शख्स ने देखा कि jozf सर्दी से अकड़ गया था। इसके बाद सवाल नंबर छः है, jozf की बहादुरी के चर्चे क्यों होने लगे? क्यों होने लगे थे बच्चों? jozf ने अपनी जान की परवाह ना करते हुए बस्ती को तबाही से बचाया था, इसलिए jozf की बहादुरी के चर्चे होने लगे थे। दूसरा सवाल है, दिए हुए लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल करो। परवाह ना करना, मेरा भाई किसी बात की परवाह नहीं करता है। उसके बाद है माजरा, मेरी बहन ने स्कूल में होने वाले पूरे हादसे का माजरा कह सुनाया। इसके बाद है तरकीब, मेरी सहेली तरकीब लगाकर अपना काम मुझसे करवा लेती है। इसके बाद है, इस कहानी में नीचे दिए हुए लोगों ने क्या काम किया? jozf के पास गुजरने वाला शख्स, jozf के पास से गुजरने वाला शख्स दौड़ता हुआ बस्ती में पहुंचा और बहुत से लोगों को बुला लाया था। नौजवान लड़के, नौजवान लड़के jozf को वहां से उठाकर अस्पताल की तरफ रवाना हुए थे। बस्ती के दूसरे लोग, बस्ती के दूसरे लोग सुराख बंद करने में लग गए थे। डॉक्टर, डॉक्टर ने बड़ी मेहनत और तवज्जो से jozf का इलाज किया था। दिए हुए जुमले गलत हैं या सही लिखो। बस्ती के किनारे एक समंदर था। नहीं, गलत, क्योंकि बस्ती के किनारे दरिया था। दीवार में एक सुराख हो गया था। सही। jozf के पास से गुजरने वाले शख्स ने सुराख बंद करने की कोशिश की। गलत, उसने सुराख बंद करने की कोशिश नहीं की थी, बल्कि पहले बस्ती वालों को जाकर बुला लाया था। नौजवान लड़कों ने jozf को फ़ौरन उसके घर पहुंचा दिया। गलत, नौजवान लड़कों ने jozf को फ़ौरन उसके घर नहीं पहुंचाया था, बल्कि उसे अस्पताल पहुंचाया था। बस्ती के लोगों ने सुराख बंद कर दिया। सही। jozf के अस्पताल से आने पर लोगों ने खुशियां मनाई। सही। अब है आपका सवाल, नीचे दिए हुए खानों से लफ्ज़ लेकर वाहिद के पांच जुमले और जमा के पांच जुमले बनाओ। तो हमने यहाँ पर पहले वाहिद के जुमले बनाए। वाहिद के मायने क्या होते हैं बच्चे? एक। अगर हम किसी एक इंसान के बारे में बात करेंगे या कुछ बोलेंगे तो हम किस तरीके से बोलेंगे? देखिए, वो सोच रहा है, ये वाली है आएगी। एक है ना, एक एक इंसान है। तो हम उसके लिए क्या बोलेंगे? वो सोच रहा है, वो चल रहा है, वो देख रहा है, वो जाग रहा है। देखिए यहाँ पे वो जाग रहा है लिखा हुआ है, वो गा रहा है। अब हम जमा के, अब हम जमा के पांच जुमले देखेंगे। वो सोच रहे हैं, बहुत सारे लोग रहेंगे तो हम क्या बोलेंगे? वो सोच रहे हैं, ये वाली है आएगी। वो सोच रहे हैं, वो चल रहे हैं, वो देख रहे हैं, वो जाग रहे हैं, वो गा रहे हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छी तरीके से हमारा सबक समझ में आ गया होगा, सवाल जवाब भी अच्छी तरीके से आपको समझ आ गए होंगे। अगर आप लोगों को हमारी वीडियोस अच्छी लगी हो तो उसे please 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 like share and subscribe करना ना भूलें और हमारे और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको वक्त पर जल्द से जल्द मिलती रहें। Thanks for watching.